हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज हम आपको Liv 52 Syrup के बारे में बताने जा रहे हैं। यह Liv 52 Syrup क्या काम में आती है, किस कंडीशन में दी जाती है, इसके बारे में पूरा जानने के लिए आप हमारे वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली सभी वीडियो आप तक तुरंत पहुंचेगी। Liv 52 के बारे में कंप्लीट जानकारी आप अगर लेना चाहते हैं तो वीडियो को आप अंत तक देखें और वीडियो में अंत तक बने रहें, जिससे इसके बारे में आप पूरा पता कर सकें और इसके बारे में पूरा जान सकें। अब देखिए वीडियो पूरा। फ्रेंड्स, आज हम आपको Liv 52 Syrup के बारे में बताने जा रहे हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम आपको बता दें, यह हिमालय कंपनी का ब्रांड है और यह जैसे कि इसका नाम ही है Liv 52, यह लीवर में दी, लीवर के इन्फेक्शन में या लीवर के ट्रीटमेंट के लिए दी जाने वाली सिरप है। और यह सिरप 100 एम एल की बोतल है जो कांच की बोतल में आती है, जिससे हाइजीनिंग की प्रॉब्लम भी नहीं रहती है। अब फ्रेंड्स हम आपको इस Liv 52 Syrup में क्या-क्या साल्ट है वह बताते हैं कि वैसे तो फ्रेंड्स इसमें दो साल्ट इम्पोर्टेंट है, जैसे हिमसरा है वो 34 मिलीग्राम है और कासनी है वो 34 मिलीग्राम है। बाकी इंग्रेडिएंट आपको स्क्रीन पे दिखाए हुए हैं, उस क्वांटिटी में इस सिरप में मिले हुए हैं। यह Liv 52 Syrup liver से संबंधित बीमारियों के लिए, पेशेंट के ट्रीटमेंट के लिए, यानी किसी पेशेंट में अगर लीवर के प्रॉब्लम हो तो उसके लिए यह Liv 52 Syrup दी जाती है। इसकी एमआरपी की बात करें तो फ्रेंड्स 80 रुपये की यह 100 एम एल की बोतल आती है। और जिन पेशेंट में लीवर पे सूजन हो, अल्कोहल लेता हो, लीवर की टॉक्सिसिटी हो, फैटी लीवर हो, पीलिया हो, उन सभी की प्रॉब्लम के लिए यह Liv 52 Syrup दी जाती है। कई पेशेंट, कई डॉक्टर इस सिरप को भूख लगने के लिए भी दिए जाते हैं, यानी जिन पेशेंट को भूख नहीं लगती उन्हें भी Liv 52 Syrup दी जाती है, क्योंकि लीवर की वजह से भूख नहीं लगती और लीवर की ट्रीटमेंट के लिए यह सिरप काम में आती है, जिससे पेशेंट को भूख लगती है। वेट गेन के लिए भी यह, यह सिरप दी जाती है। जिम जाने वाले व्यक्ति प्रोटीन लेते हैं, उन्हें भी यह Liv 52 टेबलेट सिरप दी जाती है, क्योंकि प्रोटीन लेने वाले पेशेंट के प्रोटीन पचता नहीं है, जिसकी वजह से ये लीवर की टॉक्सिसिटी सही नहीं रहती है, जिससे Liv 52 Syrup देने से लीवर की टॉक्सिसिटी भी सही रहती है। यानी संपूर्ण तय हम बात करें कि यह सिरप लीवर में किसी भी तरह का या किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो या कोई भी प्रॉब्लम हो तो यह Liv 52 syrup patient को दी जाती है। एमआरपी हमने आपको बताई दी फ्रेंड्स, यह 100 एमएल की अस्सी रुपये की है। अब बात करें डोज की तो फ्रेंड्स एक एक ढक्कन यानी पाँच एम एल दिन दिन में दो से तीन बार पेशेंट को, बच्चों को दी जाती है और दो ढक्कन यानी टेन एम एल दो से तीन तीन बार यानी दो या तीन बार बड़ों को एडल्ट में यह सिरप दी जाती है। अब बात करें कि फ्रेंड्स इसके साइड इफ़ेक्ट, तो फ्रेंड्स इस सिरप को लेने से वैसे तो कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिला है, लेकिन फिर भी कुछ सामान्य पेशेंट को या कुछ टेम्परेरी प्रॉब्लम हो सकती है जो कुछ ही पेशेंट को देखने को मिली है, जैसे नोजिया और वोमिटिंग कुछ सामान्य पेशेंट को हो सकती है। अगर फ्रेंड्स आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से करें, जिससे हमें हौसला मिलता रहेगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे ऐसी ही मज़ेदार वीडियो, ऐसी ही मेडिसिन की जानकारी आपको मिलती रहेगी। स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत। धन्यवाद फ्रेंड्स।